दोस्तों, winter के दौरान समर में ग्रो होने वाले प्लांट्स की ग्रोथ रुक जाती है। जैसे आज हम Money Plant की बात करने वाले हैं, तो अब march का टाइम शुरू हो गया है, तो इन प्लांट्स ने नए सिरे से ग्रो करना शुरू कर दिया है। जब winter में इनकी जो ग्रोथ बिल्कुल रुक गई थी, उसके बाद फिर हम कौन-कौन से गार्डनिंग टास्क परफॉर्म करें ताकि पूरी समर के दौरान, पूरी गर्मियों के दौरान ये प्लांट्स हरे भरे रहें। तो इसी के बारे में दोस्तों हमारी आज की वीडियो है। अगर आपने Money Plant ग्रो किया हुआ है तो आपके प्लांट की भी कंडीशन winter में कुछ इस प्लांट की तरह हुई होगी। इसके जो लीव्स दोस्तों पीले होके ड्राई से हो जाते हैं winter के दौरान और ग्रोथ बिल्कुल रुक जाती है। अब जो आपने दोस्तों फर्स्ट गार्डनिंग टास्क यही करना है कि जो ड्राई लीव्स हैं, येलो लीव्स हैं या फिर जो लीव्स का जो कलर है वो ग्रीन नहीं रहा, पीले पीलापन उनमें आ गया है, ब्राउनिश कलर उनमें आ गया, तो उनको आप हटाते रहें या फिर कैंची से कट कर दें। ऐसे लीव्स नॉर्मली आसानी से टूट भी जाते हैं और पूरे पोट में जहाँ भी जो लीव्स बिखरे हैं उनको आप हटा दें, साफ़ कर दें। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट टास्क हमारा है जो पोट में जो सोइल को चेंज करना है, प्रॉपर सोइल मिक्स के साथ हम दोबारा प्लांट्स को रिपोर्ट करने वाले हैं और इनकी रूट्स को भी चेक करेंगे कहीं वो हेल्दी हैं या फिर कोई फंगस का अटैक तो नहीं। तो आप किसी टूल या फिर खुरपी की हेल्प से सोइल को सॉफ्ट कर लें और मनी प्लांट्स को आराम से इन सोइल से बाहर निकालें। रूट्स को प्रॉपरली चेक कर लें, कहीं कहीं से रूट्स ने गलना तो शुरू नहीं कर दिया है, क्योंकि winter में दोस्तों मॉइस्चर एकोमुलेट हो जाने की वजह से, ठंड की वजह से रूट्स में कई बार फंगस का अटैक आ जाता है, रूट्स गलना शुरू कर देती हैं। तो गले हुए पार्ट को आप कट करके हटा दें। इन प्लांट्स को दोस्तों फिर हम नए सोइल मिक्स के साथ लगाने वाले हैं। तो वो सोइल मिक्स आपके सामने है। इसमें मैंने जो गार्डन सॉइल और सैंड को लगभग इक्वल प्रोपोर्शन में मिलाया हुआ है ताकि जो ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बना रहे। मनी प्लांट्स की रूट्स में अगर पानी रुका रहता है तो प्रॉपरली वो ग्रो नहीं कर पाते, तो उसके अकॉर्डिंग हमें सोइल मिक्स तैयार करना होता है। इसके अंदर आप मस्टर्ड केक को बारीक करके भी एज ए खाद आप ऐड कर सकते हैं या फिर काउ डंग या वर्मी कंपोस्ट मिला दें। तो Money Plant को प्रॉपर सोइल मिक्स के साथ पोट में लगा दिया है। इनकी ब्रांचेस थोड़ी लॉन्ग थी तो मैंने पोट के चारों ओर राउंड शेप में इनको लगाया है। एक अच्छा डेकोरेटिव आइडिया भी है Money Plant को डेकोरेट करने का। कहीं से कुछ लीव्स का जो पोर्शन है वो ब्राउन होना शुरू हो गया था, तो वहाँ से उतने पोर्शन को मैंने कैंची से कट कर दिया था। और पूरी समर के दौरान Money Plant की ग्रोथ को प्रॉपर बनाए रखने के लिए इनके लीव्स पर आप कुछ एक दिनों बाद पानी से फुवारे की फॉर्म में स्प्रे करते रहें ताकि इनके लीव्स का जो प्यारा ग्रीन कलर है वो निखरता रहे। और Money Plant को दोस्तों हो सके तो आप सीमेंट के या मिट्टी के बने पोट के अंदर ग्रो करें। और पानी की अगर बात करें तो एक बार नए पोट में लगाने के बाद आप अच्छे से पानी दे दें। उसके बाद जब तक टॉप सॉइल ड्राई पूरी तरह से नहीं हो जाती तब तक आपने इनको पानी नहीं देना है। और इनको आप ब्राइट जो इनडायरेक्ट सनलाइट के अंदर रखें। हल्की हल्की सुबह शाम की जो धूप है वो उनमें ये प्लांट्स काफ़ी अच्छे से ग्रो करते हैं। लगातार डार्क कंडीशन वाले एरिया में रखे रहने की वजह से Money Plant के लीव्स का जो कलर है वो काफ़ी डल हो जाता है। तो सुबह शाम की हल्की सनलाइट भी इन प्लांट्स को मिलना काफ़ी ज़रूरी होती है और दोपहर की तेज़ धूप से आपने इनको बचा के रखना है, उससे इनके लीव्स बर्न हो जाते हैं। और दोस्तों अगर हम बात करें फर्टिलाइज़र की, वैसे तो प्रॉपर सोइल मिक्स में फर्टिलाइज़र हम कोई ना कोई ऐड करते हैं, फिर भी आप चाहें तो इनकी प्रॉपर ग्रोथ के लिए आप जो मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र लिक्विड फॉर्म के अंदर तैयार करके हल्का हल्का मंथ में एक बार इनको सप्लाई करते रहें तो उसी से काफ़ी अच्छे से ग्रो करते हैं। नई नई ब्रांचेज इनमें निकल के आती है और हर एक ब्रांच में जो प्रॉपर ग्रोथ, जो लीव्स का साइज़ वो निकल के आता है। तो ये दोस्तों कुछ टिप्स थी, इनको आप फॉलो करें तो इनसे प्लांट्स की ग्रोथ नए सिरे से शुरू हो जाती है। चाहे कोई भी प्लांट हो, जो आ, समर में ग्रो होने वाले प्लांट्स हैं जिनकी ग्रोथ winter में रुक गई थी, तो उन सभी पर आप ये टिप्स अपना सक, अपना सकते हैं, लागू कर सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी एक और कोई नई गार्डनिंग वीडियो के साथ।